यह पार्ट हम वीडियो के एंड में शूट कर रहे है क्योंकि मेरा मन्त था बस यह चीज मसाला पाव बना के खा के जाने का लेकिन बाद में लोगों ने बुला यह वो क्या हुआ पाव भाजी पारसल बोले हैं उमने वो जिंगी जिंगी टाइप्स तो फिर हमने यह भी बना एक तीर से दो आम की गुठलियां आम के गुठलियों के दाम तीर म्यूजिक के बाद तो चीज मसाला पाव बनाने के लिए आपको चाहिए चीज पाव और मसाला ठीक है तो मसाला जो है आप रेडिमेड यूज कर सकते है ठीक है जो भी आप पाव भाजी मसाला इस्तेमाल करते है वो यूज कर सकते है तो देगी मरी इंग्रीडियंट्स में ही पावभाजी मसाली की सीक्रेट है ये लो जी, 20-25 ग्राम धनिया, उसमें लगबग 2 चम्मच जीरा एक टीस्पून काली मिर्च, चार से पाँच बड़ी इलाइची, चार से पाँच छोटी इलाइची एक टेबल स्पून सौफ, एक पीस चक्री फूल, चार से पाँच लोंग, हींग और रंग वाली मिर्च लगभग 10 अब आप चाहें तो जो मिर्च हैं इसको अपनी रिक्वार्मेंट के हिसाब से इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपको तीखी पाभाजी पसंद है तो तीखी वाली बढ़ा दीजी, अगर रंग चाहिए तो रंग वाली बढ़ा दीजी मैं 80% कलर के लिए मिर्च यूज करता हूँ सिर्फ 20% तीखे पन के लिए, ठीखे जी थोड़ा डाला नमक इसमें चाहें तो थोड़ा सा दगड़ फूल इसमाल कर सकते हैं, यानि कि पत्थर का फूल इसे हम बोलते हैं, आप वो इसमाल कर सकते हैं, बिल्कुल थोड़ा सा, सौंधापन अच्छा देता है बाद में ये दालचीनी, लगभग 3-4 इंच के डंडे, और ये तेज पत्ता, और बास ये देखे, हल्का सा ड्राई करना है इनको, इसके बाद ये जिंजर पाउडर, ये आमचूर, वेरी इंपोर्टेंट है, और ये हल्दी तो इस तरह आपने होममेड पावभाजी मसाले की रेस्पी भी देख ली, किसी भी बादार के पावभाजी मसाले से बहतर है, अगर आपको डीटेल में रेस्पी देखनी है, तो पावभाजी मसाला कैसे बनाए, रनवीर प्रार लिखे, और मैं वहाँ हाजिर हो जाओंगा तो क्विकली-क्विकली पावभाजी मसाले का भी एक रिवीजन हो गया है न, अभी आते हैं मतलब की चीज़ पे बारिक-बारिक चॉप कर लें, इतना बारिक आप कर सकते हैं बेसिकली पावभाजी के तड़के के तीन में इंग्रीडियंट्स हैं एक तो है प्याज, दूसरा है टमाटर और तीसरा है शिमला मिर्च कभी भी पावभाजी रिलेटेड कुछ भी बना रहे हो, चाहे मसाला पाव ही क्यों न बना रहे हो, उसमें टेक्स्चर के लिए ये तीन इंग्रीडियंट्स बहुत जरूरी है प्याज से जो है एक जूसीनेस आती है, मिठास आती है, टोमेटो से एक हलकी सी खटास आती है, एक जूसीनेस आती है, और बेल पैपर से एक बहुत खुबसूरत एक मखमली टेक्स्चर आता है, लगबग दो मीडियम प्याज, इतना चार आदमी की पाभाजी के लिए वैसे चॉपिंग का भी इतना चकर नहीं है, अगर आपके पास वह चॉपिंग करने वाली मशीन है वह आज के लाती ही न रसी खीचने वाली, तो उससे भी कर सकते हैं, जितना बारीक आप चॉप कर सकते हैं, उतना बारीक चॉप कर लीजे, अब क्या रह गया? सिमला बारीक बारीक काटना है, आप सोच रहों गयार यह रनवीर इतना चुप क्यों है आज, अच्छली क्या है न, यह वो डिश है जो मेरे दिमाग में साथ साथ बन रही है, अच्छली यह खोपड़ी जो है अंदर की तरफ भी चल रही है आज, तो इसलिए चुपू में, अब आपको एकदम वो होता है न, वो एकदम चिली चिकन वाली फील देगा, यह अलग से कटिंग कर ली, अपने चीज मसाला पाव के लिए, और वो जो है यह तो जिंगी, क्या बोलते है उसको जिंगी, जिंगी पारसल, आशकल नया है, मार्केट में निकला हुआ, तो मैं बोल पावाजी बनाने के लिए सबसे इंपोर्टेंट इंग्रीडिन्ट, बटर, इस बटर में गया प्याज, हलका सा तेल, ताकि बटर जले न, तीन भाग बटर, सिर्फ एक भाग तेल, और जितना चोड़ा बरतन होगा, उतना चोड़ा बरतन अच्छा है, बिकास पावाजी पावाजी बनाने तो वैसे नहीं बनेगी जैसे की बननी चाहिए, अभी इसके अंदर डाला अध्रकलसन पेस्ट, अब इंपोर्टेंट चीज क्या है कि यहाँ पर प्याज को हलका सा लाइट ब्राउन, बिल्कुल नहीं करना है, मतलब वो क्या कहते है, उसको सफेद करना ह अध्रकलसन पेस्ट की हींक होती है, कच्छा पन होता है, वो निकालना है, that's about it, beautiful, लेको हो गया, ट्रांसलूसिंट, इसके अजादा नहीं सोचना है, सीधा डाल दो जी, अपना रेड मावला ते ग्रीन मावला, अब इसमें डालो थोड़ा सा और बटर, वे जो अपना टम अपनाटर को मेल्ट होने का वक्त दीजिए, बहुँग जरूरी है, तमाटर गलने के बाद मसाला डालेंगे, अगर आपको टमाटर को गलने में मदद करनी है, हालां कि जो हमने मकषन डाला है, उसमें सॉल्ट है, थोड़ा सॉल्ट और डाल देंगे, तो उससे टमाटर और जल्दी गलेगा, scientifically हम ऐस्मोसिस बोलते हैं मतलब पानी को खीचना, तो जब नमक डालते हैं तो नमक पानी खीचता है और नर्मी आती है टमाटर के अंदर एक देगी मिर्च, 50% of the times अगर आप पावभाजी खा रहे हैं और बहुत लाल है, तो चांस यह है कि उसमें रंग पड़ा हुआ है, बाकी 50% of the times चांस यह है कि उसमें ठोक के देगी मिर्च डाली हुई है, देगी मिर्च महंगी है ना, तो पर कम डालते हैं लोग सबसे बड़ी common जो हम गलती करते हैं पावभाजी खासतोर हम North India में हम लोग गलती करते हैं वो यह के पावभाजी में हम सारी सबजियां डाल देते हैं लेकिन जो बेस है इस पर फोकस नहीं करते हैं यह जो प्याज, टमाटर और कैप्सिकम का बेस है यह सबसे important है, पावभ बहुत और अब अपना पावभाजी मसाला ठोक के डालना कुझी उसी नहीं करने सारा टेस्ट हो इसी कही है यह हो गया जी ready ठीक है अब यह जो प्याज टमाटर शिम्ला मिर्च का मसाला इसको बना के आप फ्रिज में डाल सकते हैं अब पावभाजी मसाला डालने के बाद इस स्टेज पे आप निकाल के इसको फ्रिज में डाल सकते हैं पांच दिन कुछनी होगा मेरी गारंटी एक हफते की बी मैं ले सकते हूं और पांच दिन पर रखते हैं इसको पांच दिन तक कुछनी होगा पानी है ना इसके अंदर प्यास है और उसके बाद जो मर्जी सब जी लें, boil करके उसके अंदर डालें, mix कर लें और आपकी instant पाव भाजी रेडी होगी, इसमें डालते हैं तोड़े आलू, अगर आप वो quick पाव भाजी बनाने हैं, तो सबसे basic चीज, ज्यादा दिमाग लगाया वेगार जो सब जगा मिल जाती है, वो है उबला हुआ आलू, दूसरा यह भी क्योंकि अभी हम अगर पाव भाजी जिंगी पारसल बनाने के लिए निकले हैं, तो पारसल के अंदर फिलिंग चाहिए न, तो आलू जो है वो फिलिंग को होल्ड करने में मदद करेगा, यह लो जी, ग्रीन चिली, और बटर, यह रंग बड़ा important है देखो लेकिन अकर यह रंग नहीं है पाव भाजी का तो कुछ तो गढ़बढ है, लाइफ में, और अभी जो इसकी consistency है न, यह जो इसका गाढ़ापन है, यह एकदम perfect नहीं है, पाव भाजी कभी ऐसे आलू की सबजी की तरह गाड़ी नहीं होती, विल्कुल watery और flowy होती, लेकिन क क्योंकि हमने बनानी है stuffing, इसलिए थोड़ा सा गाढ़ा वाला mixture में निकाल के रख लूँगा और उसके बाद इसको पतला करेंगे, ठीक है जी वो जिंगी पारसल बनाने न, पाव भाजी जिंगी पारसल तो ये तो हो गई जी अपनी filling हाँ, तो पाव भाजी पारसल बोल लीजिए, पाव भाजी पाकोडा बोल लीजिए, ब्रेट पाकोडा या जिंगी पारसल, उसकी filling ठीक है, इसको फ्रिज में डालेंगे, दूसरी तरफ ये जो है, यहाँ बनेगा अपना एकदम first class cheese masala पाव अब इसकी बनाते हैं, असल भाजी, यानि एकदम रहने वाली भाजी बेसिकली पाव को एक बटा चार करना है देखिए, अकसर प्राब्लम हो यातिना कहरें यार, पाव भाजी थी, पाव बच गया, अब ही क्या करें, पाव बासी हो गया, यो प्राब्लम भी solve कर देगा जी, अभी बटर में अपनी शिमला मिर्च, तमाटर, अलका सा बटर में बस्तोस करना है, अलका सा बटर में नरम किया, उसके बाद डाल दिया अपना पाव, तोड़ी देगी मिर्च, डन, पाव में एकदम बटर, मिर्च, सबजी मिक्स हो गई, अब इसको मिक्स कर लिया अपनी भाजी में, वा, लालच आ रहा है, लालच रनवीर बरार, लालच तो आ रहा है, अभी, ऐसे एक छोटे बरतन में, अच्छे से बिचा लिए, अच्छा इसमें कहना वो आलू-आलू डालें की जूरत नहीं है, अगर आप सीधा पावभाजी मसाले लेना चाहते हैं, सीधा पावभाजी मसाले लीजे, इसमें प्यास टमाटर श्मला म चीज है, चीज में कमें नहीं होनी चीए, बाकी का मामला, कोई भी चीज यूज कर सकते हैं, अगर पीजा चीज है आपके पास, तो फिर और मज़ा आएगा, नहीं तो कोई भी चीज यूज कर लीजे, लेकिन चीज ठोक के डालिए, वरना मज़ा नहीं आएगा, और आप क एक चौथाई कप पानी, ताकि पकड़े ना हो, अभी बहुत सिंपल है, एक बार गैस को करदें तेज, दस तक गिने, दस, नौ, आठ, साथ, चेज, पान, चार, तीन, दो, एक, गैस करदें स्लो, और लगा दें धक्कन, ठीक है, अभी जो है, सिर्फ और सिर्फ एक चीज नाइस, आहा, यह मसाला पाव देखिए, और मसाला पाव की धार देखिए, आया मजा, अभी यह वो फोटो मोमेंट है, अभी जो फोटो खिचेगी, यह इसके थमनेल पे जाएगी, फिर आप ललचाएंगे, और चीज मसाला पाव बराने के लिए, यहाँ पर आएंगे, र बस थोड़ा निम्बू ने चोड़ना है, आबला सेट है, सरदियों में तो भाया यह राम बान है एकदम, विंटर वर्मिंग फूड है यह, ऐसे खतम कर दूँगा भाई, तो यह चीज मसाला पाव दो नंबर बाने, दूसरा गाम पता है क्या कर सकते है, कि सब कुछ मिला क चीज डालके, प्लेट में या बोल में डालके, माइकरो में डाल सकते है, देड़ मिनिट माइकरो मारिए, आपका मामला सेट, अगर आपको टेंशन है, नीचे लग जाएकर अन्वीर, तो क्या करेंगे, कुछ ने करना, पावाज लीजिए, उसमें बटर्ड पाव डालिए और वेगटेबल्स डालिए, चीज डालिए और माइकरो मार दीए, सब बता दिया माने, यह है सो खाने का तरीका, निम्बू, यह, प्यास, और एकदम एकदम चीजी-चीजी मामला, एक करम करें, आज आप यह बनाएगे, उस जिंगी बासल कल बना लेगे, है, है, रापस भेज दिया गया मेरे को, बलावी, बोला है, दो चीजे दिखाओ, और दिखाओ, और जो मेरा पैन है, वो छीन लिया गया है, और मुझे तब तक नहीं मिलेगा, जब तक मैं आपको यह पाव भाजी पारसल्स की रेस्पी नहीं बताता, बड़ा सुआ था लेकिन व मसाला पाव, होए होए होए, एनिवेस, यह तो आपको पता है, यह हमने गाड़ी वाली पावाजी बनाई थी, फिलिंग के लिए उसको रखा था, सिर्व उसके अंदर मैंने, हलका सा, बिल्कुल हलका सा, मामूली सा धनिया डाना है, अब थोड़ा सा, मामूली सा, लिमन ज बैच से करके, और अगर चीज भरना है, चीज भरें, उपर से उसको हलका सा ट्रिम करें, और जैसे आप ब्रेट पकोडा बनाते हैं ब्रेट पकोडा, वैसे बना लें पावभाजी पकोडा, एक पॉसिबिलिटी तो यह, हैना कूल आईडिया, दूसरी पॉसिबिलिटी यह अगर आपके वास पाव नहीं है तो यही दो ब्रेड के स्लाइसे लें इसके अंदर यह वाली फिलिंग डालें और इसको बंद करके फिर तल लें फिर बना ले पावभाजी पकोडा देखिए अगर आपने पावभाजी ब्रेड पकोडा बनाया और मुझे याद ने किया तो म में बता रहा हूँ ऐसे साफ कहना सुखी रहना और नहीं कोई फार्क ने बेंदा थोड़ा तो बढ़ता है एक तो यह हो गया पावभाजी पकोडा लेकिन हम बात कर रहे हैं किसकी वह जिंगी क्या है जो भी होता है आजकल के बच्चे बढ़ा खाते है पार्सल की तो पार बेदा ने रोटी बेलते हैं आए हलका सा पानी लगाया है में ताकि bread टोटे नदाधा पानी भी नहीं लगाना ऐसे देखे हल का सफ़ानी बीच में भाजी चीज डालना है तो चीज यहां से पकड़ा और ऐसे दबा दिया फिर यहां से पकड़ा फिर यहां से पकड़ा फिर साइड से दबाना चालू कर दिया यह देखिए simple, easy no rocket science ओके जाए तो अब यह जो है इसको चाहे तो अवन में डाल सकते हैं चाहे इसको deep fry कर सकते हैं यहां फिर हलके से तेल में shallow fry भी कर सकते हैं हम shallow fry करेंगे यह देखिए नीचे से नीचे से क्रिपसी, उपर से नरम और मामला सेक्ट उपर से थोड़ा पाव भाजी मसाला यहां देगी मिर्च स्प्रिंकल कर दें एर फ्रायर है तो एर फ्रायर में डाल सकते हैं इनको क्यूट से लग रहे न यह जो गॉन्टरास है ने टेक्श्चर का कि एक तरफ क्रिपसी और एक तरफ एकदम नरम वही इसकी मोनोपोली है वह हमने मसाला चीज पाव बनाएं उसको अगर पैन में बनाएंगे तो उसका ज्यादा मजा है क्यूंकि वह पैन नीचे से एकदम क्रिपसी कर देता है तो नीचे का पाव क्रिपसी हो जाता है लगभग डार्क ब्राउन टाइप का क्रिपसी और उपर से एकदम नरम रहता है वह उसकी मोनोपोली है ठीक है यानि कि the contrast of textures is what makes this beautiful जाता है तो मैंका जी नमबर न तो नमबर वज़ाओ और मैं का जी नंबर वन मतलब नंबर वन यानि कि मोटा मोटी क्या किया ना मोटा मोटी अच्छा किया कि सिर्फ वो मसाला चीज पाव पर नहीं रूके है पारसल भी दिखा दी वाकि मेरी आदत है जितना मर्दी कोशिच कर लो तो जटपट जटपट बोलके बीच में कुछ ठोक ही देता हूं लेकिन उम्मीद यह रखता हूं कि आपको उससे कुछ ना कुछ वैल्यू मिलती है मेरे साथ जुड़े रहने के लिए थैंक यू और अगर वो जटपट फटाफट रेश्पी है ना अपनी मसाला चीज पाओ की तो यह बढ़िया सी पाटी स्नैक्स की रेश्पी भी है यानि कि एक तीर से दो भैंस को सामने बीच बीन बजा दी हमने ऐसे कुछ हो दे ना नहीं पूसे निशाने एक भैंस से दो निशाने एक तीर से दो भैंस चलिए थैंक यू अब वापस नहींगा बढ़ियेगा झाल झाल